मेंटल हेल्थ को लेकर आपनिसीना फांडिशन आवेरनिस ऍ्रेड कर रहा है मुसलिम मेंटल हेल्थ को लेकर कॉंफरेंस कि जसमें क्मूनिटी लीडर्स नेओ खास दौर पर हिस्ता लिया देखे स्पेशल रिपॉर्ट मेंटल हेल्थ का स्टेगमिटाइज सब्जेक ले आया मुसलिम्स को एक साथ सारे हीुस्टन से फर्स्ट अफ इस काइन इवेंट में करीब 300 कम्यूनिटी लीडर्स जिसमें शामिल थे काउंसिलर्स इमाम, मेंटल हेल्थ और रेफिजी सर्विस प्रोवाइडर्स मिले मुसलिम मेंटल हेल्थ कॉंफरेंस में कम्यूनिटी लीडर्स के साथ शगरलैंड में जहां उन्होंने मुद्दा उठाया एडिक्शन, यूथ, मेंटल हेल्थ और कोविड-19 एफेक्ट्स का इबनसेना फाउंडेशन ने और्गिनाइज की ये कॉन्फरेंस याद रहे कि इबनसेना नॉन प्रॉफिट है और देता है हेल्थ केर सर्विसेज लो इंकम हूस्टन फैमिलीज को करीब 25 मुस्लिम मिजॉरिटी कंट्रीज ने रेप्रेसेंटेशन के साथ इस कॉन्फरेंस में हिस्सा लिया जिसका फोकल पॉइंट बना मेंटल हेल्थ केर जहां बात की गई के कैसे हासिल की जाए हेल्प जब सोसाइटी इस मुद्धे को टैबू समझती है और ये के कैसे दी जाए सपोर्ट आम लोगों को जब उनको जरूरत हो आज इसका कोई मैच नहीं है सेवन प्लस क्लिनिक्स और अब कम्यूटी के आउट्रीश पोग्राम में हम एज़ा टीम जेस्टरान के साथ काम कर रहे है वो बहुत फूटफुल नताई दे रहा है और आज के कॉन्फरेंस इसका जिन्दा सबूत है इडवाकसी और कॉलाबरेटिव केर मॉडल पर बात की गई कि कैसे मेंटल हेल्थ केर प्रिफेशनल्स पार्टनर कर सकते हैं इमाम्स और दूसरे स्पिरिचूल लीडर्स के साथ ताके गाइड किया जा सके पेशिंट्स को मेंटल हेल्थ क्राइसिस के दौरान reporting live from NTV Houston